हेलो दोस्तों, Siwi Beast के नए वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त शुभम कुमार आपका फिर से यहाँ स्वागत करता हूँ। तो अभी जैसा कि आपको पता है, हम लोग जो है एक सीरीज चला रहे हैं जिसमें 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स का सीरीज है ये। तो उसी को कंटिन्यू करने के लिए फिर से मैं आज एक और वीडियो लेके, नए वीडियो लेके आपके सामने प्रेजेंट हूँ। तो चलते हैं, शुरू करते हैं हम लोग 10 क्वेश्चन फटाफट देखेंगे और जानेंगे कि कैसे क्या क्वेश्चन है। चलिए, तो और ये भी बता दूं कि ये सब क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है, आ सकते हैं, आए हुए हैं आपके पेपर में, तो ध्यान देंगे। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। ये कहता है कि under which article of the constitution E C C E mention, मतलब कह रहा है कि किस आर्टिकल के तहत जो है अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन, जैसा कि हम लोग एक वीडियो बनाए थे फुल फॉर्म वाला, उसमें आपको मैंने बताया था कि ई सी सी ई का जो होता है वो फुल फॉर्म क्या होता है, वो हम लोग आपको बता चुके हैं। एक मिनट, हाँ बता चुके हैं। तो उसका जो, ये जो ई सी सी आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये ई सी सी यहाँ पे जो दिख रहा है, इसका फुल फॉर्म आपको हम लोग बता चुके हैं कि अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन होता है। क्या होता है? Early childhood care education. तो इसका जो होगा आंसर वो दोस्तों हो जाएगा आर्टिकल 45। ठीक है, जो ई सी सी ई होता है इसका होता है अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन, ये होता है ई सी सी का फुल फॉर्म। तो आपको पता है इसका जो है आर्टिकल 45 के तहत जो है इसको कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया है। ठीक है, चलिए, तो उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और हम लोग इसको अब नहीं भूलेंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि ये क्वेश्चन तो हो गया, अब अगला क्वेश्चन कहता है कि under which article free education for children is mention. अच्छा, किस आर्टिकल के तहत जो है फ्री एजुकेशन मतलब शिक्षा जो है वो मुफ्त होना चाहिए, मतलब बच्चों के लिए शिक्षा जो है वो मुफ्त होना चाहिए 6 से 14 वर्ष के लिए। आपको पता होगा 6 से 14 वर्ष के लिए शिक्षा जो है वो फ्री किया गया है आर्टिकल 21 ए के तहत। ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। ठीक है, आर्टिकल ऑप्शन बी, इसका जो ऑप्शन था वो ऑप्शन ए था। ठीक है, और इसका जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन बी होगा। ठीक है, वो ऑप्शन बी होगा। चलिए तो शुरू, तो दोस्तों दोनों क्वेश्चन हमने देख लिए हैं, हम लोग देख चुके हैं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं। हम लोग का अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि under which article admission of child is in elementary school is parental duty. मतलब, मतलब पेरेंट का एक आर्टिकल ऐसा भी है जो ये कहता है कि पेरेंट का ड्यूटी है, कर्तव्य है कि बच्चों को स्कूल में एडमिशन करवाना। ये कौन सा इसका आंसर सही होगा? तो दोस्तों इसका जो आंसर सही हो जाएगा वो हो जाएगा डी, आर्टिकल 51 ए के, 51 ए ब्रैकेट के वाला इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। व्हेन आरटीई एक्ट मतलब राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 was signed by president, एक प्रेसिडेंट मतलब प्रेसिडेंट के द्वारा किस डेट को आरटीई एक्ट जो है आपका ये साइन किया गया था? ठीक है, पहले पास हुआ पार्लियामेंट में, फिर साइन हुआ प्रेसिडेंट के द्वारा, तो किस डेट को साइन किया गया बताइए? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, 26 अगस्त 2009 को। 26 अगस्त 2009 को पास किया गया था, ठीक है, मतलब सॉरी साइन किया गया था और पास हुआ था वो आगे वाले क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, on which date RTE act pass in the parliament. देखिए आगे आपके सामने क्वेश्चन, किस डेट को आरटीई पास हुआ, किस डेट को पास हुआ था? आपको याद होगा 4 अगस्त 2009 को पास किया गया था, ठीक है, मतलब पास किया गया था। और प्रेसिडेंट का साइन कब हुआ उस पर? पिछले स्लाइड में हम लोगों ने देखा, पिछले स्लाइड में हम लोगों ने देखा कि वो जो साइन था वो 26 अगस्त का था, ठीक है, और पहले पास हुआ 4 अगस्त को और साइन किया गया 26 अगस्त को, और लागू कब हो गया तो 1 अप्रैल 2010 को। चलिए तो पांचवा क्वेश्चन भी हम लोग देख लिए। अब छठा क्वेश्चन कहता है कि आरटीई एक्ट इम्प्लीमेंटेड इन, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, माफ़ कीजिएगा, इसमें यहाँ पे आवर होगा, ठीक है, our. RTE act implemented in our country except, अच्छा ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर छठवां, मतलब सिक्स क्वेश्चन ये कह रहा है कि आरटीई एक्ट जो है वो पूरे देश के हर स्टेट में हर जगह लागू किया गया था, लेकिन कौन सा एक जगह है जिसमें ये लागू नहीं हुआ था, ठीक है, तो इसका आंसर आपके स्क्रीन पे रहेगा ये ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो आंसर डी हो जाएगा, मतलब जम्मू एंड कश्मीर में पूरे स्टेट में लागू किया था, बस सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर में आपका जो है ये लागू नहीं हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर। तो हम लोग देख लिए हैं अभी तक सात क्वेश्चन, सॉरी छः क्वेश्चन हम लोग देख चुके हैं। अब आगे की ओर बढ़ते हैं। तो इसका जो आंसर था पास्ट होगा कब, पास्ट होगा, पास्ट किया गया था चार, पास हुआ था चार अगस्त को, और सारे हर स्टेट में ये लागू हुआ था एक्सेप्ट यूनियन टेरिटरी जो है अपना जम्मू कश्मीर में ये लागू नहीं हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं सातवां क्वेश्चन की ओर। ये कहता है कि एक जो टीचर है वो एक वीक में कितना घंटा काम करेगा, ठीक है, कितना घंटा काम करेगा, ठीक है, तो उसका जो आंसर है वो फोर्टी फाइव आवर हो जाएगा, पैंतालीस घंटा होगा वो काम करेगा, ठीक है। पैंतालीस घंटा में दो सेक्शन बनता है, इसमें जो है एक तो बनेगा, ठीक है, एक मिनट थोड़ा सा डिज़ाइन बना लिया जाए, एक जो बनेगा वो होगा टीचिंग के लिए। इस पैंतालीस घंटा में वो दो काम करेगा, एक काम करेगा टीचिंग और दूसरा जो काम करेगा वो करेगा इवेलुएशन, ठीक है, ये दोनों काम करेगा। चलिए तो अब बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि how many hours for evaluation is fixed in elementary school. अच्छा, एवरी डे हर दिन कितना आवर जो है, कितना घंटा जो है इवेल्युएशन के लिए फिक्स किया गया। तो आपको मैं बता दूँ टोटल जो है डेढ़ घंटा फिक्स किया गया, जिसमें जो ये पैंतालीस घंटा है ना, पैंतालीस आवर, इसको हमने दो पार्ट में बांट दिया। पहले पार्ट में टीचिंग था, टीचिंग का जो ड्यूरेशन है वो हर दिन सिक्स आवर का है, ठीक है, और जो इवेल्युएशन का है वो हर दिन डेढ़ घंटा का है। तो जब आप सिक्स सेवन पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से तो आपका यही आएगा आंसर। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। माफ़ कीजिएगा, सेवन पॉइंट फाइव को जो है ये जब ऐड करेंगे हम लोग इसको, तो ये बन जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, ये सेवन पॉइंट फाइव, और छः ही दिन हम लोग स्कूल जाते हैं तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब आपका इतना आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो आगे की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अब अगला क्वेश्चन जो है लास्ट दो अपना लास्ट स्लाइड है, इसमें हम लोग देखते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये दोनों है, इस पर ज़रा ठीक से ध्यान दीजिएगा। ये कहता है कि non teaching function of a teacher, पढ़ाने के अलावा और कौन सा नॉन टीचिंग फंक्शन है, कौन सा फंक्शन है जो टीचर करता है। तो मैं बता दूँ इसमें जो इसका आपका जो आंसर हो जाएगा वो तो पहली बात जनगणना सेंसस जो अभी चल भी रहा है, ये तो करते ही हैं टीचर लोग। डिजास्टर मैनेजमेंट में भी मदद करते हैं, इलेक्शन ड्यूटी में भी इनकी ड्यूटी लगती है। तो जब दो एक से ज़्यादा सही हो गया तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, answer is D, all of these, ठीक है। चलिए अब दसवां क्वेश्चन जो कि लास्ट होगा इस क्वेश्चन इस हमारे आज के वीडियो का, ये कहता है कि ranking of India for making education a fundamental right. Fundamental मतलब शिक्षा को फंडामेंटल मौलिक अधिकार बनाने का जो है निर्णय जो भारत ने जो लिया है, इसमें ये भारत किस भारत जो है, माफ़ कीजिएगा, भारत जो है कौन से स्थान पे आता है, रैंकिंग क्या है पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो आपको जानकर हैरानी होगी कि इसका जो आंसर है वो वन थर्टी फाइव है, मतलब एक सौ पैंतीसवां देश जो है वो भारत बना जो शिक्षा को फ्री किया, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था, यही दस क्वेश्चन था। अगर उम्मीद है कि मुझे आपको पसंद आया होगा ये सारा क्वेश्चन। अगर हमारा कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए अपना आंसर। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू.